बारते रेल्वे ने यात्रियों की सुविधा के लिए अब तक कई एम कदम उठाएं बारते रेल्वे ऐसी सुविधा देने की तयारी कर रहा है जिससे की आपका समान आपके घर से सीधा ट्रेन की सीट तक मौचाया जाएगा रेल्वे की इस सुविधा का नाम होगा एंटो एंड लगेज सर्विस तो दोस्तो आज की ओड़ो में मैं आपसे इसी वारे में बात करने वाला हूँ कि आप किस तरीके से सुविधा का लाव उठा सकते हैं कि आप भी अपने लगेज को घर से सीधा स्टीशन या फिर ट्रेन और ट्रेन से सीधा घर तक पहुँचा सकते हैं और इसमें कितना खर्च आएगा वो भी आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो हेलो दोस्तो मेरा नाम है पार्त और आप देख रहे हैं दरील फैन पार्त दोस्तो वीडियो गर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा और ऐसी ही इन्फरमेटिव वीडियो चाहिए तो प्लीज मैं चैनल को सब्स्राइब कर दीजेगा और साथ वाले बैल आइकन को ज़रू से प्रेस कीजेगा ताकि आपको मेरे वेडियो के नोटिफिकेशन जल से जल मिलती रहे तो फड़ाई शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को भारती रेलवे यात्रियों के घर से समान का पिक अप और होम डिलिवरी करने की योजना बना रहा है दोस्तों योजना लाग होने पर कोई भी यात्री नौडल एजनसी एप के जरीए ये रेलवे की वेबसाइट के जरीए माध्यम से अपने समान को बुक कर सकता है दोस्तों इसी के बाद घर से स्टेशन तक समान ले जाने और लाने का तनाव तो कम होगा ही और कुलियों की चिक-चिक भी आपको नहीं जेलने पड़ेगी कुलियों के बीच घिरा विक्ती बहुत फसा हुआ मैसूस करता है यात्रियों को इस दर्द को दूर करने के लिए रेलवे एक अदम उठाने जा रहा है दूस्तों खबर है कि एहमदाबाद रेलवे स्टेशन से इस योजना की शुरुवात 26 जन्वरी को हो चुकी है दूस्तों ट्रायल सफल रहने पर देश के दूसरे हिस्सों में भी इस योजना को लागू किया जाएगा पूर्वी भारत में पटना पहला ऐसा जंक्षन होगा जहां पर इस योजना की शुरुवात होगी बीते दिनों रेल मंत्राले ने इसके लिए पूर्व मंदल को मंजूरी दे दिया फिलाल इसके लिए रेल्वे कई एजन्सियों को स्टेशन के अंदर सौ वर्ग फीट की जगा मुईया करा रही है शुरुवात में रेल्वे स्टेशन के 50 किलो मिटर के दाएरे में ये सुविधा शुरू की जाएगी अब ये तो आपने जान लिया कि ये कहां से शुरू होगा और कब होगा अब बात कर लेते हैं कि इसका प्राइस कितना होगा और आपको इसके कितने पे करने पड़ेंगे अगर आपका बैक 10 किलो का है तो आपको उसके लिए 125 रुपे देना होगा अगर एक टिकट पर एक से जादा बर्थ है तो समान जादा होने पर अतरिक बैक आपसे प्रती बैक 50-50 रुपे लिए जाएंगे स्टेशन पहुशने पर बर्थ या बोगी तक ले जाने के लिए कुली का चार्ज निर्धारित है वे भी आपको देना होगा इस दोरान आप अपने सामान को GPS के जरीए ट्रैकिंग भी कर सकते हैं तो दोस्तों देखा आपने आप किस तरीके से इसको यूज कर सकते हैं इस सर्विस को और दोस्तों आप जरूर से बताएगा कि आपको ये सर्विस कैसी लगी रेलवे को ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और दोस्तों आज की उने में बस इतना ही मिलते हैं आप से दूसरी वीडियो में तब तक के लिए बब बाई टेक क्यार